हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आटे की बहुत ही अच्छी मतलब गेहूँ के आटे की बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि आप टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं बच्चों को और चाय के साथ बना के खाएँ और बच्चों को खिलाएँ, बहुत ही टेस्टी है। तो इसके लिए मैंने 100 ग्राम सूजी ली है और सूजी में मैं मिलाऊँगी इसका डबल आटा 200 ग्राम मैंने आटा लिया हुआ है। और सूजी डालने से ये बहुत ही crispy हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा होगा, जो कि चटनी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। अब मैंने इसमें दो चम्मच घी डाला है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। और आधा चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक आप जितने क्वांटिटी में बना रहे हैं उस हिसाब से अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं नमक को। और मैंने फिर सफ़ेद तिल डाला है इसमें, जिससे कि टेस्ट बहुत ज़्यादा इसका डिफरेंट हो जाएगा और खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं चटपटा बनाने के लिए। आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स ना हो तो। और ज़्यादा सी मैंने धनिया की पत्ती डाली है। धनिया की पत्ती डालने से टेस्ट बहुत ही ज़्यादा उभर कर आता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, साथ में बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी करती है धनिया की पत्ती। ग्रीन लीव्स बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अब सारी चीज़ों को मैं बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दूँगी और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक अच्छा सा हार्ड डो बना लेंगे हम लोग। बहुत सॉफ्ट ना रहे डो, क्योंकि अगर डो सॉफ्ट रहेगा तो बहुत crispy वाला स्ट्रिप्स हम लोग का बनकर नहीं रेडी होगा। तो उसको crispy बनाने के लिए हमें थोड़ा हार्ड डो बनाना है। अब इसमें चूँकि हमने सूजी डाली हुई है तो अच्छे से गूंदने के बाद हमें थोड़ी देर रेस्ट देने के लिए रखना पड़ेगा, क्योंकि सूजी को फूलने का थोड़ा सा टाइम देना है हमें। तो ये मैंने आटा गूंद लिया है टाइट सा। अब इसे मैं 10-15 मिनट रख दूँगी, ताकि पाँच छः मिनट, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो पाँच छः मिनट मैंने रखा है, दस मिनट रख दिए, सूजी अच्छे से फूल जाए। अब जितना भी ये क्वांटिटी में मेरा आटा है तो इसको मैंने दो पार्ट में बांट लिया है और एक पार्ट का मैंने अच्छा सा बड़ा सा लोई बना लिया है। अब जिस पे रोटी बनाते हैं उस पर रख कर अच्छे से मोटी सी रोटी से बेलेंगे, थोड़ा थोड़ा आटा डस्ट कर लेंगे ताकि चिपके ना, बेलने वाली चौकी पर चिपक जाएगा तो फिर अच्छा नहीं होगा। तो इसके लिए हमने थोड़ा सा आटा डस्ट करके अच्छे से बेल लिया, थोड़ी मोटी थिक रोटी, और चाकू के मदद से, मतलब नाइफ़ की मदद से हम लोग पतली पतली स्ट्रिप काट लेंगे इसकी। स्ट्रिप आप जितनी चौड़ी काटना चाहें उतनी चौड़ी काट सकते हैं, जिस शेप में काटना चाहें उस शेप में काट सकते हैं। मैंने पतली पतली स्ट्रिप काटी हैं और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसका, उसको कट कर दूंगी ताकि अच्छा सा प्यारा सा देखने में शेप आ जाए रेक्टेंगल वाला। इस तरह से मैंने सारे रेक्टेंगल्स काट लिए हैं। अब मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। मैं रिफाइंड ऑयल में आज बना रही हूँ, आपको जो भी ऑयल यूज़ करते हैं उस ऑयल में बनाइए। तो सारे स्ट्रिप्स को मैंने डाल दिए हैं अच्छे से मीडियम फ्लेम पर।
और अच्छे से दोनों साइड में मैं गोल्डन करने तक फ्राई करूँगी इसको। एक साइड का गोल्डन हो जाएगा तो उसे पलट देंगे हम लोग और पलटने के बाद फिर दूसरे साइड से भी अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए एक साइड का अच्छे से गोल्डन हो चुका है तो मैं सारी स्ट्रिप्स को पलट दूँगी। बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता है और बहुत ही इजी है, बहुत क्विक बनने वाला है। तो अगर आप लोग भी इस तरह से बनाएं, चाय के साथ फटाफट पेट भी भर जाएगा और इसमें कोई भी नुकसान वाली चीज़ नहीं, बल्कि सब फ़ायदे वाली चीज़ पड़ी हुई है और बहुत ही crispy है, इसलिए चाय के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी तो ये भी कमेंट बॉक्स में बताइए तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आप देखिए दोनों साइड में अच्छे से तो वहाँ पर हम लोग सारे स्ट्रिप्स को निकाल लेंगे, अच्छे छन्नी से ऑयल को हटा देंगे और फिर एक प्लेट में निकाल कर सर्व करेंगे। चाय के साथ गर्मा गर्म हरी चटनी से खाइए, चाहे सॉस से खाइए। मैंने हरी चटनी पीसी हुई धनिया की पत्ती की, तो उससे हम लोग खाने जा रहे हैं। आपने किस चीज़ से खाया मुझे ज़रूर से बताइएगा।